बहुत बड़ी गलती हो गई वेरसे अगर मम्मी ने वीडियो देख ली तो बड़ी पिटाई होने वाली है गर जाके जार खतरनाक नीद आई है मैंने चैक-इन किये है यहाँ पे होस्टल में साड़े बारा के आस-पास इसके लावस्टी वाले रूम उसमें भी एक लड़की अकेली है यह फिर प्राइवेट में पूरा बता देता हूं कि क्या क्या है और प्राइस में बताई चुका हूं तो कुछ इस तरह से दिखता है मेरा वस्टल बाहर से यह मैं आपको अपको दिखा चुका हूं विलेच 218 guest house है नाम यहां से entry के लिए आपको सबसे पहले ये bell दिखाई देगी bell आपको दवानी है वो अंदर से खोल देंगे और अगर अंदर कोई नहीं होगा तो आपको owner यहां का passcode देदेगा वो आप डाल के enter कर सकते हो तो जैसी आप डालोगे यहां पर हमें चाबी छोड़ के जानी है जब हम check out करेंगे इसके लावा यहां पर लिखा हुए कि आपको shoes उतार के जाना है तो यह racks बने हुए यहां पर अपने shoes या फिर slippers उतार सकते हो और फिर उसके बाद आपको अंदर जाना है तो यह है hostel का common area जहां पर सब लोग बैट के बाते कर सकते है या फिर बैट सकते हो आप अराम से chill कर सकते हो books पर सकते हो breakfast कर सकते हो kitchen भी यहीं पर ही है यह सामने kitchen है यहां पर table पर आपको coffee के pouches और चाई के pouches मिल जाएंगे इसके लावा यह बरतन है और बरतन आपको खा के खुद दो होने होते हैं यहां पर toaster रखा हुआ जितनी भी machines आप यूज कर सकते हो इसके लावा फ्रेज है यहां पर water dispenser है ठंडा और गरम पानी दोनों मिलता है coffee बनाने वाली machine है machine नहीं sorry kettle कहेंगे इसको गरम आप इसमें noodles भी बना सकते हो jam bread butter सब कुछ रखा हुआ breakfast इसमें included है इसक यहां पर लंकावी में दोनों ही जगा को toilets काफी जादा अच्छे और साफ है बलकुल अब final जिखाता हूँ अपना room तो यह है मेरा room इसको open कर लेते हैं इसकी चाबी मेरे पास actually और कोई नहीं रुका हुआ मैं अकेला ही हूँ इस room में अभी तो यह है मेरा room total eight beds है इस वाले इसकत नहीं होगी इसके लावा ऐसे beds है bunk beds है एक के उपर एक total चार beds है यानि की total 8 हो गए AC है AC ठीक था गया इतना तेज नहीं है लेकिन काम चल जाता है तो यह सारे beds है मेरा वह उपर वाला bed है और वहीं पर यह एक power socket भी लगा हुए आपके devices charge करने के लिए मेरे लिए काफ चलके तो गेट के जब भार निकलो के left side में यह garden पड़ता है इस guest house का यहाँ पर अपने आप two wheeler खड़े कर सकते हो रात को और यह पूरा garden है कितना खूपसूरत garden है और इसी garden के वैसे मैंने इतनी दूर यह guest house book की है आप अराम से shore से दूर chill कर सकते हो यहाँ पर बैठ सकते ह और यहाँ पर यह barbecue होगा आज रात को तो इसके लिए मैं excited हूँ काफी जादा इसके लावत सामने यहाँ पर swings लगे हुए कुछ आप अराम से लेड भी सकते हो बाहर garden में swings में और इसके लावत छोटा swing भी है बैठने के लिए तो अगर आप group आ रहे हो friends का तो यहाँ पर आ निकलता हूं घर से बाहर कुछ खाने के लिए अंधेरा होने वाला बिल्कुल तो फाइदा नहीं है कुछ भी घूमने जाने का इचनी दूर तो इस अच्छा कुछ खाले तो में एक इंडियान रेश्टरेंट मिला पास में तो आपको बताता हूं जागी खाना कैसा है यहा चिकन के पीस है अगरेवी वाला चिकन है और यह सैलेड इसके अलावा अलग से फ्राइड शिकन लिया मैंने यह यह तीन रिंगिट का है एक पीस यानि की हो गया राउंड 50 रूपी के आसपास और इसके लावा एक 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 और फॉल्ट को फी लिए 2.5 रिंगिट की इसके अलावा वैज में भी काफी ओप्शन्स है इडली मिल जाएगी आपको सांबर वड़ा है और इसके अलावा पनीर की सबजी है यहाँ पर शाही पनीर है शायज से पहले मैं यह खा कर देखता हूं कैसा टेस्ट है फिर आपको रिव्यू देता हूं इसका खाना तो कहना पड़ेगा काफी टेस्ट ही था अब इंडिया जैसे टेस्ट नहीं था लेकिन दूसरी कंट्री मांके इतना अच्छा खाना मिल रहा है तो वर्थ ही है मेरी जाप से और बजट के जाप तो भी काफी सही है जगा तो एक और मेन्यू मिला है मुझे यहाँ पर इसमें देखो लिखा हुआ है यानी की हो गया 52 53 रुपीज का गरलिक नान पांच रिंगेट का चीज नान भी पांच और बटन नान भी पांच रिंगेट का इसके अलाबावा तंदूरी चिकन लेते हो तो दस रिंगेट का वही जो मैंने वां बुकित बिंतांग में खायत और दस रिंगेट का चिकन हो गया तो ऐसे कुछ कॉम्बोस मने हुए यहां पर एक और मेन्यू है उस में डिनर में लिखा हुए कापी सारे बटर टोसाई, मसाला टोसाई, चीज टोसाई तो यह शायद चे 2 डोसा होगा तो 6 Ringgit चे 2 Ringgit एक टो चाही Cheese 2 डोसा 8 Ringgit तो कौन इंडियन और ईंडियन दोनों पूद आपको मिल जाएंगे तो मेरे हिसाद से यहाँ पर बारह से 15 Ringgit में एक टाइम का उझाएगा यानि कि 200 से 200 तोगी बीच अब मैं अपना बेल करवाता हूँ देखता हूँ कितने पड़ी है मेरे को यहाँ पर टोटल बेल बना 9.5 रिंगेट का डिनर के लिए और एक बहुत बड़ी गलती हो गई वेरसे अगर मम्मी ने वीडियो देख लिए तो बरी पिटाय होने वाली गर जाके क्योंकि अभी चल अपनी बोलुमा बतादू मागी खाया लेकिन डाट पढ़ने वाली है बहुत बहुत जादा तो चलो यार मैं निकलता हूँ अपने होस्टल के लिए यहां से और आज के लिए वस इतना ही ता पूरा देन ऐसी निगल गया है एरपोर्ट में राक को नीन नी आई और दिन मे जाएंगी क्योंकि मैं अज तक अपनी लाइफ में एक भी बीच नहीं गया साफी दुख की बात है लेकिन कोई बात नहीं कल फाइनली मैं जाओंगा पहले बीच पे अपने और वह भी दूसरी कंट्री में किसी तो वह सब मैं आपको कल रिखाऊंगा वीडियो में और इसक बात कर लेते हैं आज के टोटल खर्चेगी सबसे पहले मैंने होस्टल लिया 22 रिंगेट का जोगी कपड़ा 420 रूपीज का उसके बाद मैंने स्कूटर रेंट पे लिया 30 रिंगेट का यानि की 520 रूपीज लंच करा मैंने 10 रिंगेट का जो मैं आपको नहीं दिखाया थ क्योंकि तो उसमें मैंने यहां की एक वो लोकल डिश खाई थी जो मैंने मलेशिया में ट्राइब करी ती नासी करके कुछ ऐसा था राइज मिलके उसमें तो वह दस रिंगेट का यानि की 175 रूपीज इसके बाद मैंने सीधा डिनर करें क्योंकि दुपायर को सो गया था मैं है 9.5 रिंगेट का यानि की 170 रूपीज अच्छा डिनर में उस कोफी के साथ साथ एक पानी की बोटल भी ली तो 9.5 रिंगेट जब बना था तो यहीं खर्चा हुए आज के दिन मेरा यानि की टोटल पड़ा है मेरे को 72 रिंगेट और इंडियन करेंसी में बात करी जाए त नंकावी में भी इतना है बाली बाली में इतना है 2000 से तो काफी अंदर वोई घठ रहा भी तो 15 से में बाकि यह था ठोटल आज का खर्चा बाकि कल मैं आपको कल वाली वीडियो में बता दूंगा